Hi everyone, welcome to our YouTube channel Mining Technical. आज के इस वीडियो में हम लोग risk management and safety management plan के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है for your upcoming DGMS first class and second class certificate examination. ये टॉपिक ओवरमैन और सरदार एग्जामिनेशन के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आजकल सरदार ओवरमैन के एग्जामिनेशन में भी इस टॉपिक से सवाल पूछे जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ऑलरेडी बनाए गए वीडियो के ऊपर। हमने SMP यानी Safety Management Plan के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया, इसके ऊपर 47,000 से भी ऊपर व्यूज़ आ चुके हैं। काफ़ी बहुत ही अच्छा वीडियो है। बेसिक कॉन्सेप्ट के लिए इस वीडियो को देखने से पहले आप वो वीडियो देख सकते हैं, ताकि आपका एक बेस डेवलप हो जाए to understand safety management plan and risk management. शुरू करते हैं। Risk Management में सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Safety Management Plan की। इनफैक्ट ये पूरा वीडियो ही होने वाला है Safety Management Plan के ऊपर। तो सबसे पहले हम लोग इसका इवोल्यूशन डिस्कस करते हैं, एक इसका एक टाइमलाइन डिस्कस करते हैं। तो बात है वर्ष 2000 की, ईयर 2000 की। नाइन्थ नेशनल सेफ्टी कॉन्फ्रेंस में सबसे पहली बार Safety Management सिस्टम का जिक्र हुआ था। उसमें बताया गया था कि Safety Management सिस्टम को डेवलप करने के लिए यानी बनाने के लिए आपको Risk Management को एज अ टूल के रूप में इस्तेमाल करना होगा। फिर आते हैं ईयर 2002, जहाँ पर Safety Management सिस्टम को Implement करने के लिए गाइडलाइन आया था। इसी के ऊपर मैंने प्रीवियस जो वीडियो मेरा बना है SMP, वो इसी टॉपिक के ऊपर है, तो प्लीज़ उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। तो इम्प्लीमेंटेशन का गाइडलाइन आ चुका था 2002 में। फिर आते हैं 2007, जहाँ पर टेंथ नेशनल सेफ्टी कॉन्फ्रेंस में Safety Management सिस्टम को Implement करने के लिए स्ट्रैटेजीज़ के बारे में बताया गया, इसके पाथ फॉरवर्ड के बारे में बताया गया। इसके बाद आते हैं वर्ष 2011, दो ईयर 2011, जहां पर Safety Management सिस्टम के ऑडिट एंड रिव्यू के बारे में बताया गया। 2011 तक जो है Safety Management Plan को Safety Management सिस्टम कहा जाता था। फिर आता है वर्ष 2016, जहां पर Safety Management Plan को डेवलप करने के लिए integrated approach जो है वो एज अ सर्कुलर के रूप में पब्लिश किया गया था बाय the DGMS। फिर आता है 2017, जहां पर SMP को कोल माइंस रेगुलेशन में इंक्लूड करके इसे स्टैचुअरी बना दिया गया। तो आज की इस वीडियो में हम लोग 2016 का जो सर्कुलर है integrated approach for the development of safety management plan, उसको डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस पूरे सर्कुलर में बताया गया है hazard identification and risk management के ऊपर, यानी कैसे आपको हजार्ड को आइडेंटिफाई करना है और कैसे रिस्क को मैनेज करना है, इस सर्कुलर में बताया गया है।
इस सर्कुलर में जो है नाइन प्रोसेस के बारे में बताया गया है। सबसे पहला प्रोसेस है फॉर्मेशन ऑफ टीम, उसके बाद आता है Risk Management के टूल्स, उसके बाद आता है Hazard आइडेंटिफाई करना, फिर आता है वर्कशीट डेवलप करना risk assessment, कंट्रोल और ऑडिट के लिए, और फिर इसके बाद आता है risk assessment, इसके बाद आता है रिस्क कंट्रोल, इसके बाद आता है ऑडिटिंग, उसके बाद आता है इमरजेंसी एक्सरसाइज एंड लास्ट में आता है मिसलेनियस। तो चलिए सबसे पहले डिस्कस करते हैं फॉर्मेशन ऑफ टीम। तो फॉर्मेशन ऑफ टीम का जो पर्पस है वो सिंपल है कि Risk Management अगर खदान में करना है, Hazard आइडेंटिफिकेशन करना है, तो आपको कुछ सेट ऑफ मेंबर्स, कुछ सेट ऑफ वर्कर्स, कुछ सेट ऑफ जो है टीम मेंबर आपको चाहिए ही होंगे। तो यही इसका पर्पस है फॉर्मेशन ऑफ टीम का, कि आपको जो है जो है ग्रुप ऑफ पर्सन चाहिए होगा Risk Management करने के लिए, Hazard आइडेंटिफिकेशन करने के लिए। तो इसी के लिए हम लोग क्या करते हैं, टीम फॉर्म करते हैं। इस टीम का लीडर कौन होता है, तो माइंस का मैनेजर होता है या ऑपरेशन इंचार्ज होता है। इसके मेंबर्स कौन-कौन होते हैं, तो सेफ्टी ऑफिसर मेंबर होता है, इंजीनियर मेंबर होता है, वर्कमैन इंस्पेक्टर, माइन प्रोडक्शन का इंचार्ज, मैकेनिकल सेक्शन का इंचार्ज, इलेक्ट्रिकल सेक्शन का इंचार्ज, सिविल विंग का in charge, occupational health and hygiene का इंचार्ज, माइन सर्विंग का इंचार्ज, और साथ ही साथ production, electrical, civil, mechanical, health and survey से जो सुपरवाइजर्स हैं वो भी इसमें ही शामिल होंगे और वर्कर्स भी हैं वो भी शामिल होंगे। इसके अलावा एडवाइस एंड टेक्निकल गाइडेंस के लिए रेगुलेटर्स यानी DGMS के ऑफिशियल्स, माइनिंग साइंटिस्ट, इसके अलावा रिसर्च इंस्टीट्यूट और एकेडमिक इंस्टीट्यूट से एक्सपर्ट, मैन्युफैक्चर से रिप्रेजेंटेटिव्स को भी इनवाइट किया जाना चाहिए to participate in risk assessment session. यानी जब भी risk assessment सेशन होगा तो इन लोगों को इनवाइट करना चाहिए पार्टिसिपेट करने के लिए, ताकि एडवाइस और टेक्निकल गाइडेंस मिल सके। तो ये हुआ फॉर्मेशन ऑफ टीम के बारे में। नेक्स्ट अभी हम लोग बात करेंगे टूल्स ऑफ Risk Management, यानी Risk Management करने के लिए हमको किन किन टूल्स का ज़रूरत पड़ने वाला है। तो सबसे पहले है सेफ्टी कमेटी मीटिंग का माइनट्स, उसके बाद आता है वर्कमैन इंस्पेक्टर का रिपोर्ट, उसके बाद आता है कॉन्ट्रवेंशन जो पॉइंट आउट किए गए हैं बाय द रेगुलेटर यानी DGMS ऑफिसर्स, और कौन-कौन से एक्शन जो है लिए गए हैं इस रिपोर्ट के अगेंस्ट ये भी है। सेफ्टी ऑफिसर का इंस्पेक्शन रिपोर्ट, आईएसओ के द्वारा सबमिट किया गया report, previous risk assessment document, accident और नियर मिसेस के जो रिपोर्ट्स हैं वो, और साथ ही कंप्यूटर जिसमें एम एस ऑफिस 2007 या उसका हायर वर्जन हो, और एक प्रिंटर। तो ये सभी जो है रिस्क मैनेज करने के ये सब टूल्स में आते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, हमने टीम फॉर्म कर दिया, हमने अपने पास जो है टूल इकट्ठा कर लिया। अब हमको क्या करना है, हज़ार्ड को आइडेंटिफाई करना है, हज़ार्ड को पहचानना है। तो ये बहुत ही बेसिक बात है कि जब भी ठीक है, आप माइनिंग एक्सीडेंट या माइनिंग इंसिडेंट को इन्वेस्टिगेट करते हैं प्रॉपरली तो आपको हमेशा सिस्टम फेलियर के बारे में पता चलता है कि इस समय जो इस कारण से सिस्टम फेल हुआ होगा। जब भी हम लोग सिस्टम फेलियर की बात करते हैं तो सिस्टम का मतलब हमको समझ में आना चाहिए। सिस्टम का मतलब है, अगर माइनिंग सिस्टम की बात करें तो माइनिंग सिस्टम में तीन कंपोनेंट्स होते हैं, मैन, मशीन्स एंड मटेरियल्स। किसी स्पेसिफिक टास्क को किसी स्पेसिफिक इन्वायरमेंट में परफॉर्म करने के लिए इन तीनों कंपोनेंट्स का मिलकर काम करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इन तीनों कंपोनेंट्स में से किसी भी कंपोनेंट का अगर फेलियर हो जाता है तो ओवरऑल सिस्टम जो है वो फेल कर जाएगा। अगर मैन फेल कर गया तब भी सिस्टम, पूरा सिस्टम फेल कर जाएगा, सिर्फ मशीन हुआ तब भी फेल हो जाएगा, मटेरियल हुआ तब भी फेल हो गया। यानी तीनों का मिलके अच्छे से काम करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इनका अगर फेलियर होता है, किसी का भी फेलियर होता है इनमें से किसी का, तो पूरा सिस्टम फेलियर हो जाएगा। तो जब भी आप Hazard identification करते हैं तो आपको तीन चीज़ को आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। पहला कि वह कौन सा संभावित लोकेशन है, कौन सा प्रोबेबल लोकेशन है जहां पर संभावना है अनवांटेड एनर्जी या अनवांटेड ऑब्जेक्ट रिलीज होने का, तो उस प्रोबेबल लोकेशन को आइडेंटिफाई करना है। दूसरा, वो मीडियम को भी आइडेंटिफाई करना है जिससे अनवांटेड एनर्जी या ऑब्जेक्ट जो है वो ट्रैवल कर सकता है, और उस माइनर को भी पहचानना है, आइडेंटिफाई करना है जो इस अनवांटेड एनर्जी या ऑब्जेक्ट के संपर्क में आने से उसको खतरा हो सकता है, तो उसको भी आपको आइडेंटिफाई करना है। यानी माइनर को आइडेंटिफाई करो, मीडियम को और लोकेशन को। जब भी आप Hazard identification कर रहे होंगे तो आपको पोटेंशियल एक्सपोजर ऑफ वर्कर्स जो इन हज़ार्ड से एक्सपोज हो सकते हैं उनका आपको ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उनको कंसिडर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जितना ज़्यादा लोग एक्सपोज्ड होंगे हज़ार्ड से उतना ज़्यादा कंसीक्वेंस सीरियस होगा अगर कोई मिसहैप होता है तो। इसीलिए आपको जो पोटेंशियल एक्सपोजर ऑफ वर्कर है इन हज़ार्ड से, तो उनको भी आपको कंसिडर करना होगा जब भी आप Hazard identification कर रहे हैं, यानी कितने लोग जो हैं, ठीक है, हज़ार्ड से एक्सपोज्ड हो सकते हैं। जितना ज़्यादा लोग एक्सपोज्ड होंगे उतना ज़्यादा सीरियस होगा कंसिक्वेंस, तो ये आपको ध्यान देना है। इसी में एक टेबल ये बताया गया है कि कितना वर्क पर्सन जो है, एम्प्लॉयड जो है, एक्सपोज रहेंगे तो रिस्क एक्सपोजर का इम्पैक्ट असेसमेंट क्या होगा। मतलब ठीक है, जो risk assessment है, ठीक है, उसका इम्पैक्ट असेसमेंट क्या होगा, ठीक है, तो वो डिपेंड करता है, जाहिर सी बात है कि कितने परसेंटेज ऑफ लोग वहाँ पे एम्प्लॉयड हैं। अगर 40 से ज़्यादा परसेंट एम्प्लॉयड हैं तो मैक्सिमम जो है यहाँ पे आएगा, 20 से 40 है तो हाई आएगा, 10 से 20 होगा तो मीडियम होगा, 5 से 10 है तो लो होगा, और लेस देन 5 है, 5 से कम है तो वेरी लो होगा impact assessment of risk exposure.
यानी रिस्क एक्सपोजर का जो इम्पैक्ट असेसमेंट है वो मैक्सिमम से लेके वेरी लो तक जाता है। अब रिस्क स्कोर के आधार पे हम लोग हज़ार्ड को भी क्लासीफाई किए गए हैं किए हैं। हज़ार्ड जो है उसको रिस्क स्कोर पे हम लोग तीन टाइप से हम लोग क्लासीफाई किए हैं, high risk hazard, medium risk hazard और लो रिस्क हज़ार्ड। वैसा हज़ार्ड जिसका रिस्क स्कोर जो है वो 200 से ज़्यादा है उसको हाई रिस्क हज़ार्ड बोलेंगे। वैसा हज़ार्ड जिसमें रिस्क वैल्यू जो है 200 से कम है लेकिन 20 से ज़्यादा है वो मीडियम रिस्क वाला हज़ार्ड हो गया। और वैसा रिस्क जिसमें जो रिस्क स्कोर है वो 20 से कम हो गया उसे हम लोग बोलेंगे लो रिस्क। आपको अगर पता नहीं है कि रिस्क कैसे कैलकुलेट करते हैं तो आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने बताया है कि कैसे रिस्क स्कोर जो है आप जो है निकाल सकते हैं किसी भी हज़ार्ड का। अगर आपका हाई रिस्क है तो आपको इमीडिएट अटेंशन चाहिए वहाँ पे, अगर मीडियम रिस्क है तो मैनेजमेंट एक्शन चाहिए, और अगर लो रिस्क है तो उतना टेंशन नहीं है पर लेकिन आपको रिव्यू करना पड़ेगा। एग्जाम्पल क्या है हाई रिस्क हज़ार्ड का, अगर कोई खदान में आग लगी हुई है तो जिससे खान विस्फोट हो सकता है तो वो क्या हाई रिस्क हज़ार्ड है। रूफ फॉल, इनंडेशन हो जाना from surface water, mine gases, गलत तरह से सर्वे करना, गलत तरह से माइन प्लान जो है इनकरेक्ट लेना, ये सब high risk hazard. Medium risk hazard में सरफेस ब्लास्टिंग और वाइब्रेशन, वाइंडिंग जो है अपर्याप्त जो है रोशनी, हॉलेज और ट्रांसपोर्ट में फेलियर, ये सब मीडियम रिस्क हज़ार्ड है। वहीं रिस्परेबल डस्ट, नॉइस, अपर्याप्त वेंटिलेशन, फिसलन भरा रास्ता, ये सब लो रिस्क हज़ार्ड हैं। नेक्स्ट अभी हम लोग बात करेंगे, ये हमारा हो चुका Hazard identification. अब हम लोग बात करेंगे कि वर्कशीट हमको कैसे बनाना है, किस चीज़ के लिए वर्कशीट बनाना है जी, तो risk assessment के लिए वर्कशीट बनाना है, रिस्क कंट्रोल के लिए बनाना है और उसके ऑडिट के लिए डॉक्यूमेंट बनाना है। तो जब भी आप वर्कशीट बना रहे हो तो उसके टेम्पलेट में जो है कुछ चीज़ें जो हमेशा मेंशन होनी चाहिए। पहला डॉक्यूमेंट नंबर, उसका टाइटल, खदान का नाम, कंपनी का नाम, किस डेट को कंडक्ट हुआ, लोकेशन एटसेट्रा, और साथ ही साथ असेसमेंट टीम मेंबर में कौन कौन थे, फैसिलिटेटर कौन कौन थे, ये सभी चीज़ें आपको इस वर्कशीट में इंक्लूड करना होगा। एक सैम्पल वर्कशीट आपके सामने मैं पेश कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर खदान का नाम भी है, कंपनी का भी नाम है, कौन सा डेट को कंडक्ट किया वो भी लिखा हुआ है, लोकेशन भी है, असेसमेंट टीम है, फैसिलिटेटर है, और फिर hazard, hazard number, mechanism, calculator risk और कमेंट तो है ही है। तो इस टेम्पलेट में बेसिक ये सब चीज़ें तो होनी चाहिए। अब हम लोग नेक्स्ट डिस्कस करेंगे risk assessment. Risk assessment वह प्रोसेस है जिससे हम लोग रिस्क को मेज़र करते हैं, नापते हैं और रिस्क को इवैल्यूएट करते हैं ताकि हम लोग प्रायोरिटाइज कर सकें रिस्क को कि कौन रिस्क हाई रिस्क है, कौन रिस्क लो रिस्क है, कौन रिस्क जो है मीडियम रिस्क है। ऐसा करने से हमको पता चलेगा कि जो है हम लोग कैसे इफ़ेक्टिवली इन रिस्क को मैनेज कर सकते हैं, कैसे इन रिस्क को रिड्यूस कर सकते हैं। risk assessment का जो मेन एम होता है वो होता है अंडरस्टैंड करना किसी पोटेंशियल हजार्ड का सीवियरिटी और लाइकलीहुड, यानी होने की संभावना और उसका सीरियसनेस जो है, संभावित जो सीरियसनेस हो सकती है हजार्ड का, उसको समझने में जो है हमारी जो risk assessment में हेल्प होती है, जिससे हम लोग क्या करते हैं, बेहतर तरीका का डिसीजन ले पाते हैं कि कौन सा बेहतर तरीका होगा जिससे इन रिस्क को हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं या रिड्यूस कर सकते हैं। तो ये हुआ risk assessment के बारे में। रिस्क कंट्रोल क्या होता है? रिस्क कंट्रोल जो है risk assessment के बात करते हैं। risk assessment में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे जो हमारे स्ट्रेटजीज़ हैं, जो एक्टिविटीज़ हैं, वो हम लोग परफॉर्म करते हैं ताकि जो हजार्ड है, ठीक है, उसको रोका जा सके। अगर हजार्ड नहीं रोक पा रहे हैं तो एटलीस्ट उसका जो कंसीक्वेंस है, उसका जो परिणाम है, उसको कम किया जा सके। तो ये हमारा रिस्क कंट्रोल का, ठीक है, मेन एम होता है। इसमें हम लोग एक्शन लेते हैं, जो भी हमने रिस्क आइडेंटिफाई किया है उसको रोकने के लिए या उसको कम करने के लिए हम लोग यहाँ पे एक्शन लेते हैं। इसमें शामिल है कार्यशैली में चेंज करना, प्रोसीजर में चेंज करना, जिसे मैं बोल सकता हूँ, सेफ्टी इक्विपमेंट यूज़ करना, है ना, जैसे कि पीपी इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये भी क्या है, रिस्क कंट्रोल करने का तरीका है। वर्कर्स को ट्रेनिंग देना ताकि जो भी वर्क प्लेस है वहाँ पर रिस्क को मिनिमाइज किया जा सके। जब भी आप रिस्क कंट्रोल प्लान को डेवलप कर रहे होंगे किसी आइडेंटिफाइड हजार्ड के लिए, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस चीज़ पे ध्यान देना कि कितने लोग जो है उस लोकेशन पे हैं प्रेजेंट जहाँ पे रिस्क हो सकता है। जितना ज़्यादा जो लोग हैं किसी हजार्ड से एक्सपोज रहेंगे, एक्सपोजर जितना ज़्यादा रहेगा लोगों का, उतना ज़्यादा हमारी प्रायोरिटी होनी चाहिए उस रिस्क को कम करने के लिए, हटाने के लिए, इसको कंट्रोल करने के लिए। यानी जो भी हजार्ड में ज़्यादा लोग इन्वॉल्व होंगे, एक्सपोज हो रहे हैं, तो उस रिस्क को हमको सबसे पहले ही एलिमिनेट करना है या उसको कंट्रोल करना है। अब इतना मैंने बता दिया risk assessment और रिस्क कंट्रोल के बारे में थियोरेटिकल बात, लेकिन अभी भी मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपको रिस्क कंट्रोल और risk assessment समझ में नहीं आएगा। तो उसको ठीक करने के लिए मैंने एक एग्जाम्पल लिया है जिससे आप रिस्क कंट्रोल और असेसमेंट समझ सकते हैं। एग्जाम्पल सबसे पहले हम लोग risk assessment का देखते हैं। सपोज हम लोग खदान में काम कर रहे हैं और हमारे Mines में मिनरल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, कोल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए एच ई एम एम का इस्तेमाल होता है। एक पॉसिबल हजार्ड ये बनता है कि अगर मशीन फेल हो जाता है, हमारा एच ई एम एम फेल हो जाता है, तो इससे एक्सीडेंट हो जाए। तो हम लोग जब भी risk assessment करेंगे तो हम लोग इवैल्यूएट करेंगे लाइकलीहुड और कंसिक्वेंस। लाइकलीहुड में क्या हम लोग पता करेंगे कि जो है क्या संभावना है कि मशीन फेल हो जाए, कितनी बार मशीन फेल हो सकता है, है ना, ये हम लोग जो है इवैल्यूएट करेंगे। और क्या इवैल्यूएट करेंगे, अगर ये फेल करता है तो क्या ये वर्कर्स को हार्म करेगा, नुकसान पहुंचाएगा, अगर पहुंचाएगा तो कितना सीरियस इंजरी हो सकता है। फॉर एग्जांपल, अगर रिस्क ज़्यादा है, ठीक है, रिस्क कब ज़्यादा हो सकता है, मान के चलिए मशीन पुराना है तो बहुत ज़्यादा बार वो क्या होगा, ब्रेकडाउन होगा, तो ज़्यादा रिस्क है, ठीक है, ज़्यादा ब्रेकडाउन हो रहा है, ज़्यादा रिस्क है। ज़्यादा रिस्क का मतलब है कि हमको पहले, ठीक है, प्रायोरिटी में इसको पहले सेट करना होगा ताकि इसके रिस्क को मैनेज किया जा सके, इसके रिस्क को एलिमिनेट किया जा सके। तो हमारा असेसमेंट में क्या हो, हो चुका है, हमने आकलन कर लिया है लाइकलीहुड कंसिक्वेंस, हमने प्रायोरिटाइज कर दिया कि अच्छा ये हाई रिस्क में आएगा, ठीक है, इसको सबसे पहले डील करना है। अगर मीडियम रिस्क में आता तो उसको हाई रिस्क के बाद हम लोग मीडियम रिस्क पे आते। तो हमने रिस्क को क्या किया, पहले तो आकलन किया कि जो है कितनी बार मशीन फेल हो सकता है, अगर फेल हुआ तो क्या वर्कर्स को हार्म करेगा, अगर हार्म भी होते हैं तो कितना सीरियस हार्म होंगे, उसके आधार पे हमने जो है रिस्क जो है इसको कैटेगराइज कर दिया कि हाई रिस्क है, लो रिस्क है, मीडियम रिस्क है। हाई रिस्क होगा तो हमको प्रायोरिटाइज भी करना है उस रिस्क को मैनेज करने के लिए, उसको एलिमिनेट करने के लिए। तो यहाँ तक हमारा जो काम हुआ इसको हमने कहा कि ये क्या है, ये risk assessment है। अब हम लोग बात करते हैं रिस्क कंट्रोल के बारे में। जैसे ही हमने risk assessment किया, हमको पता चल चुका है कि कौन हाई रिस्क में है, कौन है मीडियम रिस्क में है, कौन लो रिस्क में है। अभी हमने असेसमेंट किया था तो हमको पता चला कि जो मशीनरी फेलियर है हाई रिस्क जो है हाई रिस्क में आता है। तो हमको क्या करना है, इसको सबसे पहले कंट्रोल करना है। तो कंट्रोल कैसे करेंगे, हम लोग मेंटेनेंस कर देंगे, ठीक है। रेगुलर मेंटेनेंस शेड्यूल करने से क्या होगा, जो ब्रेकडाउन हो रहा था वो नहीं होगा, ठीक है। ट्रेनिंग देंगे वर्कर्स को ताकि जब भी मशीन फेल हो तो उनको क्या करना चाहिए उनको पता रहे। उनको सेफ्टी गियर यानी पीपीई देंगे, ठीक है, हेलमेट्स देंगे, बूट्स देंगे, ताकि जो है जो भी एक्सीडेंट हो सकते हैं वो रिड्यूस हो जाए। और साथ ही साथ इंजीनियरिंग कंट्रोल भी हम लोग कर सकते हैं, जिससे मान के चलिए मशीन में इमरजेंसी स्टॉप बटन डाल दिए हैं, गार्ड डाल दिए हैं, ताकि मशीन जो है एक्सीडेंट के कारण, मशीन के कारण एक्सीडेंट ना हो। तो ये सब हमने एक्चुअल काम किया, ठीक है, रिस्क को रोकने के लिए, कम करने के लिए। तो ये क्या हुआ, रिस्क कंट्रोल हुआ। हमने इससे पहले risk assessment में क्या किया, पता लगाया कि मशीन कितनी बार फेल हो सकती है, क्या वो वर्कर्स को नुकसान पहुंचा सकती है, पहुंचा सकती है तो कितना सीरियस नुकसान पहुंच सकता है, है ना, मर सकता है या सीरियस बॉडी हो सकता है या माइंड इंजरी हो सकता है, ये सब हम लोग पता करी। और इसके हिसाब से फिर हम लोग प्रायोरिटाइज भी risk assessment में ही किए हैं कि हाई रिस्क है, लो रिस्क है, मीडियम रिस्क है। रिस्क कंट्रोल में हम लोग क्या है, स्टेप लेना है, एक्शन लेना है कि हमको मेंटेनेंस करना है, हमको ट्रेनिंग करना है, हमको पीपी देना है, हमको इंजीनियरिंग कंट्रोल देना है। तो ये हुआ risk control and risk assessment. अब हम लोग नेक्स्ट जो है प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। हमने देखिए अभी तक क्या क्या डिस्कस कर चुके हैं। अभी हम लोग अभी हम लोग अभी मैं स्लाइड दिखा देता हूँ हमने क्या क्या डिस्कस कर लिया। एक सेकेंड, हाँ यहाँ पे पहुँच आए हैं, ठीक है। हमने फॉर्मेशन ऑफ टीम डिस्कस कर लिया, tools of risk management discuss कर लिया, Hazard identification डिस्कस कर लिया, वर्कशीट कैसे हमको डेवलप करना हो उसको भी हम लोग देख लिए हैं। हम लोग risk assessment और रिस्क कंट्रोल अभी देख चुके हैं। हमको अभी देखना है ऑडिटिंग, इमरजेंसी एक्सरसाइज और मिसलेनियस। तो चलिए उसको भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं।
तो अभी हम लोग को क्या डिस्कस करना है, ऑडिटिंग, ठीक है, Risk Management का ऑडिटिंग। तो जब भी हम लोग Risk Management स्कीम का ऑडिटिंग कर रहे हैं तो ये एक ट्रेंड ऑडिटर्स के द्वारा ही रिस्क जो है मैनेजमेंट स्कीम को ऑडिट किया जाएगा, ठीक है। वो आकलन करेंगे कि जो भी हमारे मौजूदा रिस्क कंट्रोल के जो तरीके हैं, जो हमारे safety प्रोसीजर हैं, ठीक है, वो एक्चुअल में सही है या नहीं है, ठीक है, इनमें इम्प्रूवमेंट हो सकती है क्या, है ना। तो ये जो है ऑडिटिंग जो है वो लोग करेंगे कि जो भी हमारे Risk Management करने का जो तरीका है वो इफेक्टिव है या नहीं है, इसमें इम्प्रूवमेंट हो सकती है कि नहीं हो सकती है, या जो आइडेंटिफाइड हज़ार्ड के लिए जो हमने जो भी काम किया है वो एड्रेस हो रहा है कि नहीं प्रॉपरली। तो ये ऑडिटर का काम, ठीक है। अगर ऑडिटर्स को पता लगता है कोई ऐसा इनकम्प्लीट एक्टिविटीज़ के बारे में जिससे बहुत ही ज़्यादा कहीं रिस्क हो सकता है, तो वो उस एक्टिविटी में इमीडिएट एक्शन का टैग या फिर फ्लैग दे देंगे। किन आधार पे देंगे? हज़ार्ड परसेप्शन, सीवियरिटी और एक्सपोजर, ठीक है। हज़ार्ड जो है कितना सीम हो रहा है, कितना डेंजरस है, ठीक है, पोटेंशियल सीरियसनेस क्या है उस एक्सीडेंट का, कितने लोग जो है रिस्क में आ सकते हैं, तो इन आधार पे जो है उस एक्टिविटी में क्या डाल देंगे, इमीडिएट एक्शन टैग या फ्लैग डाल देंगे, ठीक है। इसके अलावा अभी हम लोग हम लोग ऑडिटिंग पूरा डिस्कस कर चुके हैं। अब हम लोगों को क्या डिस्कस करना है, इमरजेंसी एक्सरसाइज। जो भी खदान माइनिंग में हम लोग जो इमरजेंसी एक्सरसाइज करेंगे वो सिस्टमेटिक होना चाहिए और दूसरा कंसिस्टेंट होना चाहिए, ताकि रियल रिस्क जो है स्पेसिफिक टू द माइन उसको हैंडल कर सके। एक पर्टिकुलर रिस्क जो है रियल रिस्क माइन के लिए स्पेसिफिक जो रिस्क होगा, रियल रिस्क, उसको हैंडल कर सके। तो ये जो हमारा इमरजेंसी एक्सरसाइज होना चाहिए वो क्या सिस्टमेटिक भी होना चाहिए और कंसिस्टेंट भी होना चाहिए। एक्सरसाइज इस एक्सरसाइज में क्या है कि म्यूचुअल असिस्टेंस को भी हमको इन्वॉल्व करने पड़ेगा, यानी अगल बगल के जो माइंस है, ठीक है, उनसे भी हमको यहाँ पे म्यूचुअल सहायता लेनी पड़ेगी, ताकि इमरजेंसी केस में हम लोग जो है सपोर्ट एक दूसरे को कर पाएँ, इसको सुनिश्चित किया जा सके। अब इसमें कौन कौन से एजेंसीज इन्वॉल्व होंगी, तो देखिए जब भी हम लोग ये इमरजेंसी एक्सरसाइज करेंगे नियर बाई माइंस के तो लोग जो है इन्वॉल्व तो होंगे ही होंगे, प्लस इसमें एक्सटर्नल एजेंसीज भी इन्वॉल्व होंगे, जैसे कि DGMS, पुलिस, मीडिया और कंपनी के सीनियर ऑफिसर्स। तो इन लोगों को भी आपको इन्वॉल्व करना है। अब जो इमरजेंसी एक्सरसाइज है उसको कैसे कंडक्ट करना है, तो जो इमरजेंसी एक्सरसाइज है उसको as per risk assessment principle के आधार पर ही आपको कंडक्ट करना है और इंश्योर कर, करना है ये जो एक्सरसाइज करते करते कोई नया रिस्क ना आ जाए जिससे किसी व्यक्ति को, ठीक है, रिस्क हो जाए, है ना, किसी रिस्क व्यक्ति के जान पे या किसी भी तरह से सेफ्टी एंड हेल्थ पे रिस्क हो जाए। तो ये हमको इंश्योर करना है कि जो हमारा कंडक्ट हो एक्सरसाइज का वो जो risk assessment का जो सिद्धांत है उसी के अकॉर्डिंग हो और इसके कारण कोई नया safety रिस्क जो है इंट्रोड्यूस ना आ जाए खदान में, ये आपको इंश्योर करना है।
अभी इमरजेंसी एक्सरसाइज का भी ऑडिट और इवैल्यूएशन होता है, ठीक है। इस एक्सरसाइज में जो है एक ऑडिटिंग और इवैल्यूएशन का प्रोसेस भी इंक्लूड होना चाहिए ताकि रिव्यू किया जा सके इसकी इफेक्टिवनेस को, ये कितना प्रभावी है कि नहीं है, इसको जो है रिव्यू किया जा सके और ठीक है इम्प्रूवमेंट करने का जो एरियाज़ है उसको आइडेंटिफाई किया जा सके। तो ये हुआ इमरजेंसी एक्सरसाइज के बारे में। नेक्स्ट हम लोग जो सबसे लास्ट पार्ट में आ चुके हैं वो है मिसलेनियस। जो डेवलप्ड Safety Management Plan है ये कोल के लिए भी है और मेटल माइंस के लिए भी है, यानी आप फर्स्ट क्लास का एग्ज़ाम दे रहे हैं, चाहे फॉर, फॉर कोल के लिए दे रहे हो या Second Class Exam दे रहे हो, कोल के लिए दे रहे हो, मेटल के लिए दे रहे हो, फर्स्ट क्लास कोल के लिए, मेटल के लिए, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस डेवलप्ड Safety Management Plan में कुछ चीज़ें आपको इंक्लूड करना ही पड़ेगी, ये सारी चीज़ इंक्लूड करना ही पड़ेगा। वैसे तो कुछ चीज़ें के बारे में रेगुलेशन में ही मेंशन दिया हुआ है, पर यहाँ पर जो सर्कुलर है इसमें पूरा चीज़ आपको इंक्लूड करना होगा। पहला क्या है, mine safety and health policy with a plan for its implementation, यानी खदान का जो safety एंड हेल्थ पॉलिसी है वो इसमें होना चाहिए, इसका इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए, एक प्लान होना चाहिए इसकी कैसे इसको Implement करना है वो होना चाहिए, ठीक है। कंपनी का जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है वो होना चाहिए, रिसोर्सेस है इसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए, ठीक है, ये होना चाहिए। Risk assessment डाटा शीट्स होना चाहिए, हजार्ड कंट्रोल प्लान होना चाहिए for identified hazard, a list of hazard control plans with yellow flag भी होना चाहिए, ऑडिट शीट्स होना चाहिए for hazard identification and control plan, ठीक है, कोड ऑफ प्रैक्टिस होना चाहिए, hazard control plan with immediate action flag ये भी होना चाहिए। अभी एक यहाँ पे मैं थोड़ा सा रुक रहा हूँ, प्रीवियस ईयर जब भी एग्जाम हुआ था सेकेंड क्लास या फर्स्ट क्लास आई किस फर्स्ट क्लास सेकेंड क्लास में शायद आया था, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि आई ए एफ का फुल फॉर्म क्या है, आंसर क्या होगा, इमीडिएट एक्शन फ्लैग। तो हजार्ड कंट्रोल प्लान्स, ठीक है, के साथ जो है इमीडिएट एक्शन फ्लैग जो है वो पूरा लिस्ट उसमें होना चाहिए SMP में। इसके अलावा एक लिस्ट होना चाहिए जिसमें पूरा डेवलप प्रोसेस, प्रोटोकॉल्स और सिस्टम हो। एक पूरा लिस्ट होना चाहिए जिसमें डेवलप शेड्यूल, स्कीम और स्ट्रेटजीज हो। एक पूरा लिस्ट होना चाहिए जिसमें जो भी हम लोग डेवलप किए हैं स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर यानी एसओपी वो हो, टार्प हो, इमरजेंसी मैनेजमेंट प्लान हो, ठीक है, और टार्प का मतलब ट्रिगर एक्शन रिस्पॉन्स प्लान भी हो, और इमरजेंसी इनिशिएशन प्रोटोकॉल जिसको ई आई पी कहा गया है वो भी SMP के अंदर होना चाहिए। इसके अलावा emergency exercise logs and recommendation भी होना चाहिए। मेंटेनेंस शेड्यूल जो है इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट का जो खदान में इस्तेमाल हो रहा है वो भी मेंटेनेंस शेड्यूल भी मेंशन होना चाहिए। मैकेनिकल इक्विपमेंट का जो मेंटेनेंस शेड्यूल है वो भी उसमें होना चाहिए। सेफ्टी मैनुअल होना चाहिए इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल इक्विपमेंट के लिए, और एक पूरा लिस्ट होना चाहिए जिसमें ट्रेनिंग और रिफ्रेशन ट्रेनिंग जब भी होता है उसके बारे में वर्णन हो। इसके अलावा यहाँ पे ये भी मेंशन हुआ है कि वैसे हजार्ड कंट्रोल प्लान जिसमें येलो और इमीडिएट एक्शन फ्लैग अटैच किया हुआ है तो उनको एजेंट ओनर के द्वारा हाई प्रायोरिटी दिया जाना चाहिए। इसके अलावा माइन मैनेजर जो है एक शेड्यूल डेवलप करेगा ताकि जो इमरजेंसी एक्सरसाइज में जो रिकमेंडेशन आया है उसको Implement किया जा सके, और इस शेड्यूल जो है, ये जो शेड्यूल है Implement करने का जो रिकमेंडेशन आया है फ्रॉम इमरजेंसी एक्सरसाइज, इसका जो शेड्यूल होगा वो एजेंट और ओनर के साथ कंसल्टेशन करके होना चाहिए, बातचीत परामर्श करके जो शेड्यूल वो मैनेजर डिसाइड करेंगे, ठीक है। और एक टाइम बॉन्ड मैनर में जो है हर रिकमेंडेशन को कंप्लीट करने का वहाँ पे शेड्यूल जो है वो क्रिएट होना चाहिए। इसके अलावा जितने भी कोरस्पॉन्डेंस है कंसर्न अथॉरिटीज़ के, एजेंसीज़ के regarding mitigation and identified hazard, उसको भी खदान पे रखा जाएगा। तो ये हुआ ऑल अबाउट, ठीक है, circular 2016 and integrated approach for the development of safety management plan. I hope आपको वीडियो पसंद आया है। नेक्स्ट वीडियो हम लोग डिस्कस करेंगे इसी टॉपिक से DGMS में कौन कौन से प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आ चुके हैं, उसको हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में डिस्कस करेंगे। सवाल मैंने पहले ही डिस्कस कर दिया था, what do you mean by I F, ये आया हुआ है DGMS के second class first class examination में। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है इमीडिएट एक्शन फ्लैग। आज के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसी टॉपिक के ऊपर बहुत सारे एमसीक्यू जो previous year question previous year में आए हैं DGMS के एग्जामिनेशन में, उसको डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप चाहते हैं कि और ही ज़्यादा कंटेंट हम लोग अपलोड करें तो प्लीज़ हमें कमेंट में भी बताइए कौन सा टॉपिक के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं नेक्स्ट, और हमें सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें ताकि हम लोग मोटिवेट होकर और ज़्यादा कंटेंट, हाई क्वालिटी कंटेंट आपके लिए लाएँ। मिलते हैं एक और ऐसी वीडियो में। टिल then as always, जय हिंद, जय भारत।